रुप करेंगे भागलपूर का भागलपूर में भार्ती जन्ता पाटी की और से संतोस साह को जीला अद्यक्ष बनाया गया है प्रदेश में आगामी चुनाओं से पहले प्रदेश में संगटन इस्तर पर मजबूती के लिए बाच्वादारा संपूर्ण बिहार प्रदेश में कई कारेकारताव को जीला अद्यक्ष के रूप में मनोनित किया जा रहा है मही संतोस साह ने नवागत अद्यक्ष बनने पर केंद्री मंत्री अस्वीनी चौबे ने उनको पुस्वगुच दे कर सम्मानित किया और कहा कि नवागत अद्यक्ष बच्पन से रास्ट के प्रती समर्पित है और इसकी सुर्वात इन्होंने आरेसे से जुड़ कर करी थी अब सर्थ पर पढ़ाई दिया है यह मैंने इस ताल को परणार बनाना था नहीं मनाए कि आरिवारी दुखर दुखर दिश्की की होड़ी के अदरण आप सब के बाहु को अभी मैं आप सब को बढ़ाई देता हूँ आप सब नों के लिए घवान आपको आपके परवाद को मुझे खुशी है कि आज एक कार्यकर्ता के रूप में जब मैं पहली बार यहां अंठाउंगे में नाइंटी एक में जब यह महीं हां आया था उसमें भागलपूर दंगा के क्रम पर पहली बार आया था बताब आठी के दिश्की कौन से जवाए था पिटी नाइन में उसमें संटोष बाल स्वेंग स्वेंग सकते हैं दो नाते संटोष प्यार से भी करता हूं यह आप जिलाद्यक्स हो गए संटोष जी है रहा हूं चल यह बाल स्वेंग चेंग के नाते ना अपना बार्सलि कान साखा जो है वहां में गया था और वहां पर लोगों को जो वित्रण औगया का भुष्था था उस समय इसमें भी बाल सुंग सहवग के नादे हमें सयोक किया जो लोग घरों में भी कहीं लोग जिनका घर ही हो गहित हैं ग्रियर ही हो इस समय काफी करा ओक और उस समय दक्षिन छेत्र में इसमें बहुत कुछ सहयों किया तो सुरू से ही सामाजी का काम करने की इसकी अभीरूची नहीं थी और जब मैं पहली बार चुनाओ लड़ने आया तो मेरे चुनाओ के दक्षिनी छेत्र के ये सहा परभारी भी थी